आज हम बात करेंगे कि आपकी लाइफ कैसी होने वाली है जब आप मेडिकल कॉलेज में जाएंगे। तो पूरा रियल स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगा और आपको बहुत मज़ा आएगा। And this is a kind of motivation. जब आप पढ़ाई करते हैं तो किसी न किसी पॉइंट पे आप रुक जाते हैं और uh, आपका मोटिवेशन बिल्कुल कम होने लगता है। तो ये वीडियो आप सबके लिए एक वरदान की तरह काम करेगी, क्योंकि अल्टीमेटली आपका ये ड्रीम है जो पीछे आप देख रहे हैं, ये आपका ड्रीम है और वहाँ की लाइफ कैसे होती है उसको जब आप सुनेंगे तो ना और मज़ा आएगा। मैं अपनी कहानी बताऊंगा, क्योंकि जब मैं आपके तरह NEET का एस्पिरेंट हुआ करता था तो मैं दिल्ली में रहता था और मुझे एमएमसी के बारे में लिटरली नॉलेज नहीं था। सही में मुझे सफदरजंग के बारे में नॉलेज था कि क्योंकि आपको पता है सफदरजंग बहुत फेमस हॉस्पिटल है। तो जब मैं डीमोटिवेट हो जाता था तो मैं सफदरजंग चला जाता था, वहाँ पे बैठा रहता था, वहाँ के डॉक्टर को देखता था, आते थे जाते थे वाइट कोट में, तो अंदर से बड़ा ही मोटिवेशन मिलता था कि काश मैं भी इस हॉस्पिटल में ऐसे ही वाइट कोट पहनते पहनूंगा और आते जाते रहूँगा, मरीजों को देखूंगा, कितना मज़ेदार होता है। जब मैं आता था वहाँ से सफदरजंग हॉस्पिटल, सच्ची घटना बता रहा हूँ मैं, जब मैं आता था तो तीस चालीस दिन तक बहुत मोटिवेट फील करता था। देखिए हम तो मशीन है ही नहीं, पहली बात कि हमें मतलब ऐसा नहीं है कि आप लगातार आ, काम करते रहेंगे, ऐसा हो नहीं पाएगा, है ना। We are not a machine. तो हमें बीच बीच में कुछ ना कुछ ऐसा मोटिवेशन चाहिए ताकि हमारी स्टडी एक अच्छे तरीके से बरकरार रहे और हम पढ़ते रहें, लगातार पढ़ते रहें। तो ये स्टोरी आपके लिए बहुत ही सहायक होगी। जब मैं एमएमसी में था तो फर्स्ट ईयर के कुछ दिनों तक बड़ा ही मतलब मज़ेदार सफ़र रहा, क्योंकि NEET आपको पता है, NEET एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम है और बहुत मेहनत से कोई NEET क्रैक करता है। तो मैं सोचता था यार मैंने दो तीन साल तक बहुत मेहनत किया, अब बारी है एंजॉय करने के, कॉलेज में आए हैं, कॉलेज की लाइफ अच्छी होती है, लिटरली I enjoy, ठीक है। आ, मेरे दो तीन दोस्त बन गए थे, हम लोग मॉल में जाते थे, मूवी देखते थे, एंजॉय करते थे, खूब एंजॉय किया। और इनिशियली कॉलेज में एमएमसी हो या AIIMS हो, इनिशियली कोई पूछता नहीं है ज़्यादातर, उनको पता है कि यार बहुत स्ट्रगल से बच्चे आए हैं। बट तीन चार महीने बाद एग्ज़ाम का श्रृंखला शुरू हो जाता है। किसी भी मेडिकल कॉलेज में एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा एग्ज़ाम है ना। मतलब अब तो मुझे याद नहीं है, बहुत पुराना हो चुका हूँ। जैसे सेंटअप होता था, प्रॉफ प्रॉफ एग्ज़ाम होता था, छोटे छोटे यूनिट मतलब टेस्ट होते थे, है ना। तो एग्ज़ाम आ गया था और एग्ज़ाम को पास करना बहुत इंपॉर्टेंट था और पहली दफ़ा मैं फ़ेल हो गया उस एग्ज़ाम में, क्योंकि वो फाइनल एग्ज़ाम नहीं था। फिर रियलाइज़ हुआ कि यार पढ़ना बहुत ज़रूरी है, खाली आप मेडिकल कॉलेज में आ जाओगे तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर सीनियर बताते थे कि ये देखो ये दस पंद्रह लोग जो हैं ये फर्स्ट ईयर में फ़ेल हो गए हैं।
तो बड़ा डर भी लगता था कहीं हम भी तो वहीं खड़े ना मिले। तो फिर I start study और सब पढ़ लेते हैं। तो मेडिकल कॉलेज में सबसे अच्छी बात ये होती है कि जब जब एग्ज़ाम आता है तो माहौल कुछ डिफरेंट हो जाता है ना, सारे लोग पढ़ते नज़र आते हैं, आपको सपोर्ट भी करेंगे। हमारे एमएमसी में बहुत लोग सपोर्ट करते थे एक दूसरे को, है ना, बता देते थे कि हाँ ये आने वाला है, ये सारी चीज़ है, सपोर्टिव थे। अल्टीमेटली आप पढ़ ही लोगे क्योंकि आप ऐसे जगह जा रहे हो जहाँ पे माहौल ही कुछ डिफरेंट है, आपको पढ़ना ही है। तो यूजली हम लोग आठ से चार बजे तक हमारा एमएमसी में क्लास होता था और फिर उसके बाद शाम को थोड़ा बहुत मैं ट्यूशन पढ़ा लिया करता था, उसके बाद एक दो घंटा पढ़ भी लेता था। तो इतना अगर आप कर लेंगे ना तो आपकी लाइफ बड़ी स्मूथ जाएगी, क्योंकि मेन फोकस होता है कि जब आप, क्योंकि मेडिकल कॉलेज में सारा प्रैक्टिकल ओरिएंटेड होता है, वहाँ पे आ, मतलब कि ऐसा नहीं कि कुछ भी चीज़ मान लो कि आपका आपके सामने बॉडी खुली हुई है, आप देख रहे हो कि आपका लिवर कहाँ है, इंटेस्टीन कहाँ है, किडनी कहाँ है, रिलेट कर पा रहे हो कि इसकी आगे क्या है पीछे क्या है, तो बहुत रिलेटेबल है और बहुत सारी चीज़ें जो हैं आप देख के ही पता लगा लेते हो, तो काफ़ी इन्जॉय करते हो। तो अगर आप मतलब क्लास के दौरान आठ से चार बजे मेरे मतलब एमएमसी में होता था, अगर क्लास के दौरान अगर बहुत आप अटेंटिव हो और उसके बाद दो या तीन घंटा पढ़ लेते हो ना, तो मेरा दावा है कि आप बड़ी आसानी से first year, second year, third year, final year तो नहीं, फाइनल ईयर में बहुत मेहनत करना है, तो आराम से आपका निकल जाएगा, पास हो जाओगे। और मेडिकल कॉलेज में पास होना बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। पास जल्दी से लोग नहीं होते हैं। क्राइटेरिया हमारे Delhi university, MMC is for from the Delhi university, तो वहाँ पचास परसेंट होता है और लोग पास हो जाते हैं, बहुत एंजॉय करते हैं, पार्टी होती है। तो मेडिकल कॉलेज में लाइफ आपकी आसान होने वाली थी। ऑल्दो पढ़ना बहुत होता है, ऑल्दो बहुत सारे बुक्स होते हैं, बट आप जैसे होता है ना कि अगर गेहूं के साथ घुन चला जाता है तो वो भी पिस जाता है, आपने सुना होगा। तो अगर आप बहुत एक एवरेज स्टूडेंट हैं, आप ज़्यादा नहीं पढ़ते हैं, तो आप आपका जो फॉर्मेट है वो बदल जाएगा, आप पढ़ना शुरू कर देंगे। और ऐसा नहीं है कि बाप रे इतना सारा सब्जेक्ट है, इतना सारा पढ़ाई है, क्या करेंगे, नहीं, एक ही दिन में थोड़ा ना पढ़ना है यार, धीरे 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 पढ़ना है। तो पढ़ने के साथ मस्ती भी होती है, आपके दोस्त बन जाते हैं, आप इंजॉय करते हो। ऑल्दो मैं नहीं कर पाया था क्योंकि मेरा कुछ अलग सरकमस्टांस था, है ना, मुझे पढ़ाना भी होता था, ट्यूशन भी पढ़ाना होता था, तो मेरे कुछ अलग थे, इसलिए मेरे ज़्यादा दोस्त बन नहीं पाए। बट जो अच्छे फैमिली से होते हैं, है ना, जिनकी फैमिली थोड़ी सपोर्टिव होती है, दस बीस हज़ार रुपये भेज सकते हैं, तो वो काफ़ी इंजॉय करते हैं और लाइफ बहुत स्मूथ हो जाती है। तो इतना डरना नहीं है। मैं कुछ दिनों में कुछ वीडियो ऐसे देख रहा था कि मेडिकल कॉलेज में बहुत ही मच जाता है, बहुत पढ़ना होता है, ऐसा नहीं है। सब इकट्ठे तोड़ना पढ़ना है, धीरे धीरे पढ़ना है, और अगर आप टाइम को अच्छे से मैनेज करोगे तो पढ़ाई आपकी बड़ी स्मूथ हो जाएगी। Thank you so much. पहली दफ़ा इस सेशन में आए हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, और मैं आपको मेडिकल कॉलेज में देखना चाहता हूँ अगली दफ़ा, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.